नमस्कार मैं हूँ आपके साथ राखी लांबा करन जोहर के फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी को डेली सॉप बता दिया था इतना ही नहीं कंगना ने इस एक्टर की शादी को लेकर भी चौकाने वाला खुलासा कर दिया है कंगना ने अपनी इंस्ट्राग्राम स्टोरी पर लिखा एक अन्य सूपरस्टार जो एक वुमेनाइजर के रूप में जाना जाता है वो मेरे घर आया और मुझसे कहा कि मैं उसे डेट करूँ लेकिन उसके साथ मीटिंग बिल्कुल सीक्रेट रखूँ जब मैंने इस संदिक दिवयोहार की वज़ा पूछी तो उसने कहा कि वो एक पापा की परी को डेट कर रहा है जिसे वो प्यार नहीं करता मुझे ये मन्जूर नहीं था और मैंने मना कर दिया इसके बाद उसने अलग-अलग नंबरों से बात करना शुरू कर दिया मैंने उसके सारे नंबर ब्लॉक किये फिर मुझे लगा कि उसने मेरे डिवाइज हैक कर लिये हैं यहां तक कि उसने ये भी कहा कि उसके शादी परजी है और बच्चा फिल्म प्रमोट करने की एक ट्र लेकिन उनकी अपनी इंस्टा स्टोरी में जो बयान है उससे ऐसा लग रहा है कि उन्होंने रनवीर कपूर को लेकर यह खुलासा किया है इसके साथ ही कंगना ने इस पोस्ट में जिसे पापा की परी बताया है उसे आलिया भट से जोड़ कर देखा जा रहा है आपको बता कोई पहली बार नहीं है जब कंगना रनोत ने रनवीर कपूर के खिलाफ बयान बाजी की तो इससे पहले कई बार वो इस तरह की हरकते कर चुकी कुछ दिनों पहले जब खबरे आई थी कि नितेश तिवारी अपनी फिल्म रामायन के लिए रनवीर कपूर और आलिया भट क को कास्ट कर रही है तब भी कंगना रनोत ने रनवीर कपूर पर निशाना साधा था और अब कंगना ने रनवीर कपूर को लेकर एक और बड़ा दावा किया है आपको बता दे कि रनवीर कपूर की इमेज बॉलिवुड में पहले से ही प्ले बॉई की बनी हुई थी भले ही अब रनवीर कपूर की आलियभर से शादी हो गई हो लेकिन एक टाइम में ऐसा था जब उनके कई एक्ट्रिस के साथ अफेर की चर्चे खुब वाइरल हुई थी रनवीर डीपिका से लेकर कैट्रिना कैफ तक को डेट कर चुके हैं इसके अलावा भी कई एक्ट्रिस हैं जुनका रनवीर कपूर के साथ नाम जुड़ा है अलाकि आप कंगना ने रन्वीर कपूर को लेकर जो खुलासा किया है उसने पूरे बॉलिवूट को हैरान कर दिया है ऐसे में देखने वाली बात तो अब यह होगी कि कंगना के इस बड़े खुलासे और आरोप पर रन्वीर कपूर की इस तरह का रियक्शन देते हैं वैसे आपकी स्कॉबर की बारे में क्या रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं नमस्कार